Hello guys, welcome to our YouTube channel. आज हम बनाने जा रहे हैं गेहूँ के आटे से देसी स्टाइल पास्ता। तो सबसे पहले हमने लिया एक एक कटोरी आटा और उसको अच्छे से गूंदा। जब तक गूंदो जब तक साफ बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट ना हो जाए। और उसको गूंदने के बाद में हमने उसमें थोड़ा सा ऑयल लगाया और ऑयल लगा के उसको ढक दिया एक बाउल से और उसको पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट में छोड़ दिया। जब तक हम इसमें गैस जलाते हैं और भगोने में पानी रखते हैं और पानी को बॉयल होने के लिए छोड़ देते हैं। तो भगोने में हमने पानी डाला करीब एक जग और उसको हमने ढक दिया। फिर हमने उस आटे को जो पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट के लिए छोड़ छोड़ा था, उसकी छोटे छोटे से लोई बना लिए और उसके हमने चपटे चपटे से करके हाथ से बढ़िया से सॉफ्ट करके और उसको मसला, फिर उसके बाद में उसका, उसको हमने बेलन से बेला एक रोटी की आकार में। आप थोड़ा सा उसको रोटी से हल्का सा हम मोटा ही रखेंगे, क्योंकि जब तक मोटा रखेंगे तो सही से वो हमने उसे थोड़ा सा मोटा ही रखा, क्योंकि मोटा रखेंगे तो वो पानी में घुलेगा नहीं आसानी से, और उस, क्योंकि हमें उसको बॉयल भी करना है तो इसलिए हमने उसको हल्का सा रोटी से हल्की सी मोटी रोटी बेली और उसको हमने कट कर लिया। चाकू से कट कर लो और या तो आप पिज़्ज़ा कटर होगा आपके पास तो पिज़्ज़ा कटर से भी आसानी से कट जाएगा, पर अगर नहीं है तो चाकू से भी आपका कट जाएगा। इसी तरह से हमने अपने जितने भी लोई बनाए थे, आटे के पेड़े बनाए थे, सबको एक एक करके बेला और उसको इकट्ठा कर लिया एक प्लेट में। तो आप जिस साइज़, जिस शेप में देना चाहें उसको उस आकार का काट सकते हैं। हमने जैसे पतले पतले काट लिए, आप इन्हीं को चाहे तो मोड़ के राउंड शेप में या कैसे भी करके आपको जिस स्टाइल का खाना पसंद हो आप उस तरह का इसको बेल के बना सकते हैं। और बेलने के बाद में इनको जब तक हमने भगोने में पानी में देखा कि बॉयल आ गया है, पानी बॉयल आ गया है तो हमने इसको सारे को काट काट के एक प्लेट में इकट्ठे किए।
पानी में अच्छे से बॉयल आने के बाद में हमने ये जो अपने सारे काट काट के इकट्ठे किए थे उसको भगोने के अंदर डाल दिया और उसको एक करछी के मदद से उसको हल्का हल्का सा चलाएँगे ताकि तुरंत डालने में वो एक दूसरे से चिपके नहीं, क्योंकि अगर चिपक जाएँगे ना तो वो फिर पक नहीं पाएँगे अच्छे से, ज़्यादा इकट्ठ एक साथ चिपक जाएँगे तो वो अच्छे से पकेंगे नहीं। तो हमने उसमें धीरे धीरे करके एक एक करके उसमें सारे डाल दिए। और वैसे भी अगर आप थोड़ा सा हल्का सा सूखा आटा उसमें लगा दोगे तो वो चिपकेंगे नहीं। और उसके बाद में हमने उसमें डाला थोड़ा सा सरसों का ऑयल, क्योंकि सरसों का ऑयल डाल देंगे तो वो पकने के, पकने में भी सही से पक भी जाएँगे और उसमें चिपकेंगे भी नहीं। तो इसलिए हमने उसमें सरसों का थोड़ा सा ऑयल डाला और उसको चलाने के बाद में उसको ढक दिया, कवर कर दिया एक प्लेट की मदद से। ढकने के बाद में तब तक अब हम उसको फ्राई करने के लिए पास्ता को तब तक उसका आ, आ, उसकी सब्जियाँ वेजिटेबल्स कट कर लेंगे। आपके पास जो भी वेजिटेबल्स हैं वो कट करके डाल सकते हो। मैंने दो टमाटर लिए, तीन प्याज लिए और हरी मिर्ची ली। अब उनको हमने प्याज को जिस शेप में आप डालना चाहो, अगर आप बड़े बड़े डालना चाहो तो बड़े बड़े, मैंने लंबी लंबी स्लाइस उसकी प्याज की कट कर ली और टमाटर के छोटे छोटे से पीसेस कर लिए, क्योंकि टमाटर हमें गलाना होगा। तो टमाटर आप जितना बारीक काटेंगे उतना ही अच्छा रहेगा। और इधर हमने खोल के देखा तो हमारे जो पास्ता थे वो पक गए थे लगभग। तो आप इसको कैसे पता करेंगे कि आपका ये पका है कि नहीं पका है? तो इसको, इसके लिए हम एक फोक का इस्तेमाल करेंगे और उसको ऐसे करके डिप करके उसमें देखेंगे। अगर उससे वो कट जा रहा है आसानी से तो वो यानी आपका पास्ता पक गया है। पकने के बाद में हम हम इसको एक स्ट्रेनर की मदद से निकाल लेंगे और अब हम हमारा पास्ते को फ्राई करेंगे। तो हमने लिया सरसों का ऑयल, गैस ऑन किया, एक फ्राई पैन लिया, उसमें सरसों का ऑयल डाला और उस ऑयल को गर्म होने देंगे। खूब जब तक तेज़ गर्म ना हो जाए उसमें देखेंगे। तो हमने हाथ को ऐसे आगे ला के देखा कि उसमें से सेक अच्छी सी आ अच्छी आ रही थी। तो हमने हाथ से देखा, उसको चेक किया तो हमने इसमें डाला एक पिंच सौंफ। क्योंकि अगर हम इसमें सौंफ डालेंगे तो इस पास्ते के टेस्ट को और इन्हेंस कर लेगा। तो हमने इसमें थोड़ा सा सौंफ डाला, तीन इलायची डाली कूट के, क्योंकि इलायची का भी टेस्ट बढ़िया आता है। फिर हमने जो प्याज कट करा था, प्याज को डाला और इसको जब ऐसे चलाया करछी की मदद से, क्योंकि इसको हम हल्का हल्का सा सौटे करेंगे, ज़्यादा नहीं पकाएँगे, क्योंकि प्याज आधी जो कच्ची सी रहती है ना तो उसका टेस्ट मीठा मीठा सा आता है। अब हमने इसमें प्याज को कट करके, प्याज जो कट करी थी उसको डाला और उसमें टमाटर डाला। टमाटर डालने के बाद में इसको दो मिनट के लिए ढक दिया। इसमें हमने डाला था एक चम्मच नमक, क्योंकि टमाटर को अच्छे से ये गला दे। अब हमने इसको प्रेस करके टमाटर को पूरा गला दिया अच्छे से, यानी कि उसकी प्यूरी टाइप बना दी। तो इससे टमाटर का टेस्ट भी आ जाएगा और टमाटर के जो पीसेस रहते हैं वो भी नहीं रहेंगे। अगर आपको पीसेस अच्छे लगते हैं तो आप इसको ऐसे मत, इसको प्रेस करके बिल्कुल प्यूरी मत बनाएँ। अब हम इसमें डालेंगे मसाले। अब हम देखते हैं क्या क्या हम मसाले इसमें डालते हैं और इसमें डालेंगे हम कुछ सॉसेस। तो सबसे पहले हमने डाला ये जिंजर गार्लिक पेस्ट थोड़ा सा और डाला, फिर उसके बाद में हमने वन टेबल स्पून विनेगर और डाला इसमें हमने आ, थोड़ा सा इसमें हमने सोया सॉस, चिली सॉस और डाला इसमें टोमेटो केचप और सारे सारे जो भी हमने इसमें सॉसेस डाले उनको अच्छे से अब मिक्स करके थोड़ी देर के लिए पकाएँगे, क्योंकि इनका सारा टेस्ट उसके अंदर आ जाए। तो हम देखिए कितना कलर प्यारा सा आया है। अब इसमें और थोड़ा सा टोमेटो केचप डाला क्योंकि कम लग रहा था टोमेटो केचप को। आप जितना चाहें उतना इसमें सॉसेस डाल सकते हैं, जो आपके पास हैं वो डालें, अगर नहीं है तो आप इसको हटा भी सकते हैं। हमने इसमें थोड़ा सा चिली फ्लेवर लाने के लिए चिली चिली सॉस डाला। अब इसको थोड़ी देर के लिए पकने देंगे, दो मिनट के लिए आप ऐसे इसको चलाते रहें और अच्छे से पका लें इसको। जब पक जाए तो इसमें आप जो आपने पास्ता बॉयल करके स्ट्रेन करके रखा था इसमें से वो पास्ता इसमें डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। तो हमने इसमें डाला जो पास्ता था वो पास्ता डाला। हमने पास्ता थोड़ा सा ज़्यादा बनाया हुआ था क्योंकि आ, अगर आप इसको स्टोर भी करना चाहो तो इसको फ्रिज में रख के आप स्टोर कर सकते हो, क्योंकि स्टोर करेंगे हम तो इसको दो तीन दिन बाद भी बना लेंगे क्योंकि ये ख़राब नहीं होता। तो इसलिए हमने इसमें थोड़ा सा ज़्यादा बनाया हुआ था और उसके बाद में हमने जितना खाना था उतना उसमें डाला और अच्छे से मिक्स किया। और थोड़ी देर अब इसको हम ऐसे चलाते रहेंगे ताकि सारे जो मसाले हैं इसमें या जो भी सॉसेस डाले हमने इसमें अच्छे से इसके अंदर एब्जॉर्ब हो जाएं। और दो तीन मिनट तक के लिए इसको ऐसे पका, आप इसको पकने दें। अब इसको हमने हाई फ्लेम में रखा है। हाई फ्लेम में अब थोड़ी देर इसको पकने दें तो जो भी इसका मॉइस्चर होगा वो हट जाएगा और इस थोड़ा सा क्रंची क्रंची सा टेस्ट भी आ जाएगा आपको। तो इसलिए हमने इसको थोड़ी देर और पकाया। पकने के बाद में इसमें हमने आ, अगर आपके पास हरा धनिया है तो इसमें थोड़ा सा हरा धनिया डाल सकते हो आप गार्निशिंग के लिए। और हमने इसमें प्लेट में थोड़ा सा टोमेटो केचप और लगाया और हमारा ये पास्ता रेडी हो गया, तो जिसको हमने इस प्लेट में सर्व किया। देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में पास्ता, और ये बढ़िया healthy पास्ता है। आप इसे चाहे बच्चों के टिफ़िन में दे सकते हैं, घर में अपना गेहूं के आटे से बना लें, मार्केट का कोई सामान लाना नहीं है और अच्छे से इसको एंजॉय करें। अगर रेसिपी पसंद आई।